ये आपका इंटरनल स्ट्रक्चर दिखाया हुआ है हार्ट का, ठीक है? मैं थोड़ा सा वीडियो को स्लो करूँगी ताकि मैं आपको ना साथ साथ में समझा पाऊँ, ठीक है? दूसरे वाले वीडियो को नॉर्मल स्पीड में देखेंगे, इसे थोड़े से स्लो स्पीड में देखेंगे। बेटा, जहाँ आपको ब्लू ब्लड दिख रहा है मतलब डीऑक्सीजनेटेड, जहाँ आपको, और ये जो हार्ट में स्टार्टिंग में दिखाया है ना, चारों ओर उसके ऊपर ब्लड वेजल्स दिखाई हुई है। हार्ट के चारों ओर ये ब्लड वेजल्स दिखाई हुई है, जो आपने ये देखा, है ना? तो ब्लू वाला मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड और बेटा रेड वाला यानी कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपको देखना है, ठीक है? ये देखो, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड दिखा रहे हैं कि राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल, ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड दिखा रहे हैं बेटा, लेफ़्ट एट्रियम से लेफ़्ट वेंट्रिकल आता है। यहाँ ट्राइकस्पिड वाल्व दिखाई हुई है, यहाँ बाइकस्पिड वाल्व दिखाई हुई है और ये ना कॉर्डे टेंडने दिखाए हैं, मैं एक बार और दिखाती हूँ आपको। फिर तो ये डिटेल में आगे दिखाएँगे। ये कॉर्डे टेंडने हैं बेटा, ये व्हाइट वाले, और ये नीचे देख रहे हो ये पैपिलरी मसल्स है। अभी आपको देखो दिख, दिखेगा। इंटर एट्रियल सेप्टम का मतलब जो एट्रिया और एट्रिया के बीच में सेप्टम होती है, और ये इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम है जो वेंट्रिकल और वेंट्रिकल के बीच में होती है। ये राइट एट्रियम में छोटा सा चेंबर जिसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड दिख रहा है, ये राइट वेंट्रिकल है बेटा जिसमें आपको ऑक्सीजनेट, ये अब अब ये देखना, ये थोड़ा ध्यान दो, राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल के बीच में आपको ट्राइकस्पिड, अब आपको दिख रहा है बेटा एक फोल्ड, दो फोल्ड और तीन फोल्ड, ट्राइकस्पिड वाल्व, इसीलिए इसे बेटा ट्राइकस्पिड वाल्व बोलते हैं, इसीलिए इसे ट्राइकस्पिड वाल्व बोलते हैं क्योंकि तीन कस्प आपको दिखेंगे। देखो इसको जूम करके दिखाया है, और ये ट्राइकस्पिड वाल्व से ही आपको ये जो व्हाइट कलर की फाइबर्स एसोसिएटेड दिख रही है ना, इसे कॉर्डे टेंडने बोल रहे हैं। अब देखो लेफ़्ट वेंट्रिकल में जो वाल्व है इसकी कस्प को देखो सिर्फ़ दो ही फोल्ड्स हैं, और इसीलिए इसे बाई कस्पिड वाल्व बोलते हैं। इसीलिए इसे क्या बोलते हैं, बाई कस्पिड वाल्व। बाई कस्पिड का दूसरा नाम होता है मिट्राल वाल्व्स, ठीक है जी। चलिए आगे देखिए बेटा, ये देखो, अब, अब मैं एक बार ही दिखा देती हूँ, पॉज पॉज, आपको ये दिख रही है बेटा एवी वाल्व, एवी वाल्व इनसे अटैच्ड है। ये क्या है देखो, ये हमेशा इनको नीचे की तरफ़ ही खुलवाएँगी, कॉर्डे टेंडने हैं। ये क्या है पैपिलरी मसल्स, ये क्या है पैपिलरी मसल्स। देखो ये पैपिलरी मसल से कैसे अटैच्ड है, अभी देखो। अब ये ब्लड का भी मूवमेंट तुम देखो बेटा, ब्लड कैसे वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी जा रही है और ब्लड कैसे आयोटा से होते, सॉरी लेफ़्ट वेंट्रिकल से होते हुए आयोटा में जाएगी। ये देखो, ये वाल्व क्लोज और ओपन का कॉन्सेप्ट तो मैं आगे पढ़ाऊँगी तुम्हें। अब ये देखो ब्लड की मूवमेंट, ये देखो ब्लड की मूवमेंट, देखो कैसे बेटा ये पल्मोनरी आर्टरी में जा रहा है ब्लड, और ये वाला ब्लड कैसे ये आयोटा में जा रहा है, ये वाला ब्लड कैसे आयोटा में जा रहा है। ये आयोटिक वाल्व है, आयोटिक सेमिलुनर वाल्व, वो वाली थी पल्मोनरी सेमिलुनर वाल्व, ये सेमिलुनर वाल्व को दिखाया हुआ है। ये ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड वाल्व है, और ये पल्मोनरी आर्टरी में पल्मोनरी सेमिलुनर वाल्व, ये बेटा आपकी आयोटा में आयोटिक सेमिलुनर वाल्व।
यहाँ सारी वेल्व दिखा दी है tricuspid bicuspid and pulmonary semilunar aortic semilunar heart की वॉल अभी बेटा तुम्हें इससे कोई मतलब नहीं है, आगे बढ़े। अच्छा ये वॉल को ये दिखाया हुआ है कि एक साइड की पतली होती है, एक साइड की मोटी होती है। दिखाया है? इस साइड की वॉल आपको मोटी होती है। अच्छा एवी नोड एसए नोड अभी हमने पढ़ा नहीं है दैट्स ऑल आई थिंक आपको काफ़ी क्लैरिटी हो गई। It looks so dangerous सही तो है भाई। समझ में आ गई बेटा बात। I think आप लोगों को सारी चीज़ें वैसे तो उस डायग्राम से ही क्लियर हो गई थी बट uh, इस एनिमेशन से भी आपको क्लियर हो गई होगी। ये भी एक दो मिनट का एनिमेशन है आप चाहो तो इसे भी देख सकते हो। ये भी टू मिनट्स का एनिमेशन है। Right atrium left atrium right ventricle left ventricle ठीक है? इसे भी एक बार ही देख सकते हो चाहो तो। ट्राइकस्पिड वेल्व बाइकस्पिड वेल्व बेटा। आ, ये हो गई कॉर्डे टेंडने और ये हो गए बेटा अंदर की तरफ़ पैपिलरी मसल्स। ये पल्मोनरी आर्टरी में सेमिलूनर वेल्व ये अयोटा में सेमिलूनर वेल्व ये ब्लड का सर्कुलेशन दिखा रहे हैं। लेफ़्ट देखो राइट वेंट्रिकल से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड अब पल्मोनरी आर्टरी में जाता है। ये पिंक कलर से दिखाया है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रेड कलर से दिखाएँगे ऑक्सीजनेटेड ब्लड को। आगे देखना। ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी में गया, है ना? और यहाँ पे बेटा दिखाएँगे अच्छा ये ट्राइकस्पिड को दिखाया हुआ है, देखो कैसे। ट्राइकस्पिड को देखो, हर तरफ़ से देखो ट्राइकस्पिड तीन कस्प दिख रहे हैं ना, इसीलिए ये ट्राइकस्पिड है। राइट साइड से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बेटा ये देखो पल्मोनरी आर्टरी से होता हुआ लंग्स में जाता है। और लंग्स से फिर ऑक्सीजनेटेड ब्लड बेटा ये रेड कलर का जो दिखाया हुआ है, पल्मोनरी वेन से होता हुआ लेफ़्ट एट्रियम से लेफ़्ट वेंट्रिकल और इन दोनों के बीच में आपको बाइकस्पिड वेल्व दिख रही है और लेफ़्ट वेंट्रिकल से जाता है बेटा अयोटा के अंदर, ये आपको सेमिलूनर वेल्व दिख रही है। ये बाइकस्पिड वेल्व देखो कैसे खुलती है बाइकस्पिड देखो कैसे खुलती है bicuspid yes heart is pumping obviously बेटा, बिना पंप किए हुए मैं तुम्हें कैसे दिखा पाऊँगी? आई होप आपको बेटा क्लैरिटी मिल गई है। जितना भी हमने पढ़ा आई होप बेटा आप लोगों को क्लैरिटी मिल गई है और अब आप लोगों को और ज़्यादा फील हो गया।